Hi welcome back my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उत्तराखंड का फेवरेट फ्रूट्स kafal. आप देख सकते हैं ये हमारे उत्तराखंड का special fruit है। ये साल में हमें एक ही बार मिलता है, ये चैत के महीने में होते हैं, तो ये स्पेशल तो होंगे ही ना, क्योंकि साल में हमें एक ही बार खाने को मिलते हैं। कि हम इन काफल को थोड़ा चटपटा बनाएंगे मिर्च मसाले के साथ, kafaloं ka snna बनाएंगे। तो आप recipe को ज़रूर देखिए, recipe पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा।
तो video स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक बाउल लिया है, उसमें हमने मिर्ची ली है, लहसुन की कलियाँ ली हैं पाँच से छः, और ज़ीरा लिया है और नमक लिया है। हम उनको ट्रेडिशनल तरीके से हम इस सिलपट्टी में पीस रहे हैं। वैसे आप चाहें तो काफलों को ऐसे भी खा सकते हैं, वैसे भी बहुत टेस्टी लगते हैं, बट हम और काफलों को ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हम सिलपट्टी में पिसे हुए नमक में ही डाल के इसे खाएंगे। आप चाहें तो सिंपल नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन वो सिंपल नमक में ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा। तो ये देखिए हमारा मिर्च पिस के तैयार हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल। यहाँ पर हम यही तेल लेंगे, सरसों का तेल, इसी से एक अच्छा स्वाद आएगा। और इसको हम कच्चा लेंगे, पकाना नहीं है इसे। तो हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे पूरे काफलों में। उसके बाद हम इसमें डालेंगे काला नमक और थोड़ा सेंधा नमक। उसके बाद हम इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये सब डालने के बाद ना काफलों का स्वाद कई गुना बढ़ जाता है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए। ये kafal ka snna देखने के बाद ना आप काफलों को हमेशा इसी तरीके से सान के खाएंगे। तो लीजिए, बातों ही बातों में हमने इसको अच्छे से मिक्स भी कर लिया है। अब ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी हैं।
इनके अंदर से ना एक गुठली होती है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये गुठलियों के साथ ही हम इसे खा लेते हैं। अगर बच्चे खा रहे हैं तो गुठलियाँ नहीं खाते हैं। तो आपको हमारे ही उत्तराखंड का फ्रूट कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। recipe देखने के लिए thank you, bye bye.